Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. UPPSC से आरओ और एआरओ की 2024 की जो वैकेंसी है वो आई थी और फरवरी में इसका एग्ज़ाम हुआ था, लेकिन लीक होने के कारण इसका जो एग्ज़ाम है वो दोबारा से कंडक्ट कराया जा रहा है और दिसंबर माह में इसका आपका एग्ज़ाम है। और अब आपके पास बहुत ही जो कम समय है वो बचा हुआ है और जो भी समय बचा हुआ है वो बहुत ही महत्वपूर्ण समय बचा हुआ है। जिसने भी इस समय का सही से सदुपयोग कर लिया, समझिए उसका जो सिलेक्शन है वो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, क्योंकि तीन से साढ़े तीन महीने का समय जो है वो बचा हुआ है। और इसमें आपने जो चीज़ें अभी तक कवर नहीं की हैं, हालांकि अब तक तो आपका सब कुछ कवर हो गया होना चाहिए, लेकिन ये एक ऐसी प्रक्रिया है जिसको कहते हैं तैयारी। ये एक ऐसी प्रक्रिया है जो सतत चलती ही रहती है, कभी इसको ये नहीं कहा जा सकता कि पूर्ण हो चुकी है। और जिसने ये कह दिया कि ये पूर्ण हो चुकी है तो समझिए उसका वहीं पर जो विराम है वो लग जाता है, यानी कि फिर आगे उसका कुछ नहीं हो सकता। तो तैयारी ऐसी प्रक्रिया है कि सतत चलती ही रहती है। तो फरवरी में आपका एग्ज़ाम था, तैयारी कितनी भी अच्छी थी, लेकिन अब जब एग्ज़ाम दोबारा से हो रहा है और इतना समय है तो आप फिर उसी परिस्थिति से गुजरेंगे जिस परिस्थिति से उस समय गुजर रहे थे, कि यानी कि अभी मेरा ये कवर नहीं हुआ है, अभी मेरा ये छूट रहा है, अभी मेरा ये बचा हुआ है, ये करना है, वो करना है, सारी चीज़ें। और ये एक अच्छी चीज़ है, हर विद्यार्थी के साथ ये होना ही चाहिए, तभी उसे ये पता चलता है कि हाँ मैं अच्छे से जो पढ़ाई है वो कर रहा हूँ। तो साढ़े तीन महीने का जो समय है उसका अच्छे से आप लोग सदुपयोग। और आपको पता है कि ये जो प्रारंभिक परीक्षा है यही पहली और आखिरी बाधा है, क्योंकि इसके बाद तो सीधा मेंस का एग्ज़ाम होगा और अगर आपने उसमें अच्छा प्रदर्शन किया तो सीधे आपका सिलेक्शन। लेकिन अगर प्री ही पास नहीं कर पाए तो फिर मेंस में क्या कर लेंगे आप, मेंस का तो कुछ हो ही नहीं सकता अगर आप प्री ही क्वालिफाई नहीं कर पाए। तो सबसे पहले तो आपको ये चीज़ ध्यान देनी है कि आपका जो प्री का एग्ज़ाम है वो किसी तरीके से क्वालिफाई हो जाए। और वो कैसे होगा, अगर आप अभी से रिवीजन वगैरह और ये सारी चीज़ें अच्छे से करते रहते हैं। अब बात करते हैं पोस्ट की, जो आपको पता है कि 411 जो पद हैं वो आरओ और एआरओ के एग्ज़ाम में आए हुए थे। लेकिन अब बात चल रही थी कि जब तक प्री का एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं हो जाता है तब तक जितनी भी पोस्ट होती हैं वो सारी ऐड होती रहती हैं। तो ये बात बिल्कुल सच है, लेकिन अभी ऑफिशियल ऐसा कुछ भी पोस्ट जो है ऐड नहीं की गई है। अभी जो आपकी एग्जैक्ट टाइम पे पोस्ट हैं वो 411 ही हैं, लेकिन जो जानकारी मिल रही है कि जो भी अध्याचन आएंगे वो इसमें ऐड होंगे, तो निश्चित तौर पर आपकी जो पदों की संख्या है वो बढ़ेगी।
और बढ़ के ये कहा जाए कि 800, 900 और 1000 पार हो जाएगी तो ये बेईमानी होगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं, नहीं होने वाला है। जो होगा वो आपके पदों की संख्या ज़्यादा से ज़्यादा 500 से 600 के आसपास ही रह सकती है और ये भी बहुत मुश्किल से है कि 600 पार जाए, इतनी ही जो पदों की संख्या है वो रह सकती है, इससे ज़्यादा जो पद हैं वो नहीं बढ़ेंगे। तो इतने भी पद आर ओ आर ओ के इतिहास में बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि आज तक ऐसा नहीं हुआ है कि इतने ज़्यादा पदों पर भर्ती निकली हो। तो ये एक बहुत अच्छा मौका है आपके लिए। और अब बात करें मेंस एग्ज़ाम की कि आखिरकार इसका मेंस का एग्ज़ाम कब होगा, क्योंकि कोई भी डेट नहीं दी गई है। तो देखिए, अगर पहले की तरह ही देखा जाए तो पिछले साल भी प्री जो है दिसंबर में हुआ था, फिर मेंस तीन चार महीने बाद हुआ था, और इस बार भी सेम वैसा ही संयोग बन रहा है। तो इस बार जो आपकी परीक्षा होने जा रही है और जो उम्मीद है मेंस एग्ज़ाम की, वो अप्रैल लास्ट की है, यानी कि दिसंबर में आपका जो मेंस सॉरी प्री का एग्ज़ाम है कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद आपको जनवरी, फरवरी, मार्च और कह सकते हैं थोड़ा या आधा अप्रैल, आपको साढ़े तीन महीने के समथिंग जो है वो मिल जाएंगे। और इसके बाद आपका जो एग्ज़ाम है मेंस का वो कंडक्ट करवाया जाएगा। तो जो लोग भी अभी मेंस को लेकर चल रहे हैं तो अच्छी बात है, अगर आप अभी तक जो भी सारी चीज़ें कर रहे थे, अगर आपका दोनों चीज़ें अच्छे से कवर अप हो रहा है तो आप करते रहिए, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अब जो समय आगे आ रहा है आपका, जो आगे दो तीन चार महीने, तीन महीने, चार तो नहीं है, जो तीन महीने हैं, इसमें अगर आप प्री पे ज़्यादा फोकस करके अगर तैयारी करेंगे तो ये आपके लिए बेहतर होगा, क्योंकि आगा आगे जो बचा हुआ तीन साढ़े तीन महीना मिलेगा आपको प्री एग्ज़ाम के बाद मेंस के लिए, उसमें आप डेडिकेट होके मेंस का निबंध, मेंस में जो हिंदी पूछी जानी वो, उसके लिए अच्छे से तैयारी जो है वो कर सकते हैं और पर्याप्त समय होगा। लेकिन अभी कहीं आप इस ऊहापोह में फंस गए और इसमें उलझ गए कि मैं निबंध भी कर लूँ, ये सारी चीज़ें कर लूँ और फिर प्री ही क्लियर नहीं होता है, तो थोड़ी स्थिति जो है डामाडोल हो सकती है। तो आप अगर अभी तक मेंस का कुछ साथ साथ लेकर चल रहे थे तो चलते रहिए, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, साथ साथ लेकर लेकर चलिए। लेकिन अब आगे से ध्यान रखिएगा कि आगे आने वाले आप एक दो महीने में फिर प्री पे पूरा जो फोकस है वो बना के रखिएगा कि पूरी रणनीति जो है वो आपकी प्रारंभिक परीक्षा को लेकर हो, और मेंस का जब प्री क्लियर हो जाएगा तो अपने आप सारी चीज़ें उसमें कर ही ली जाएंगी। तो चलिए मिलते हैं न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, और अगर आपकी कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से पूछ सकते हैं। Thank you.